अदालतों को दोशियों पर जुर्माना लगाने की खबरे तो आपने बहुत सुनी होंगी। लेकिन क्या कभी ये सुना है कि किसी कोट ने दोशी को अपने पास से पैसे दिये हो। सुनने में ये आपको अजीब लग रहा होगा। लेकिन ऐसा हकीकत में हुआ है। बिहार के जिहानाबाद से ऐसा एक मामला सामने आया है। यहां जजज साहिब ने ऐसा कारनामा कर दिया कि लोग उनकी मिसाल देते नहीं ठक रहे हैं। तरसल कुछ हुआ यू कि जज राकेश कुमार सिंग बैंक के कर्ज के एक मामले की सुनवाई कर रहे थे। बैंक से कर्ज लेकर पैसे नहीं चुकाने का आरोप एक बुज़ुर्ग किसान पर था। जब जजज साहिब मामले की सुनवाई कर रहे थे तो बुज़ुर्ग किसान ने कहा की साहिब बेटी की शादी के बाद से कर्ज में डूबा हुआ हूँ। किसी तरह जीवन का गुजर बसर कर रहे हैं। इतने पैसे नहीं हैं कि बैंक वालों का कर्ज चुका सकू। ये कहते हुए बुजुर किसान भावुक हो गए और रोने लगे। इसके बाद जज साहिब का दिल पसीज गया। रोते हुए किसान की पूरी बात जज राकेश कुमार ने पूरी तसली के साथ सुनी। उसके बाद जज राकेश कुमार ने बैंक के अधिकारियों से कहा कि इस बुजुर का कर्ज मैं अपने जेब से दे रहा हूं। इसके बाद जज साहिब ने अपने जेब से 10,600 रुपे निकाले और बैंक अधिकारियों को सौब दिया। पहली बार किसी जज की तरफ से बैंक का कर्स चुकाने को लेकर बैंक अधिकारी भी हैरत में पड़ गए। आपको बता दे कि बुजुर्ग के उपर कुल 18,600 रुपे का कर्स था। लेकिन बुजुर्ग सिर्फ 8,000 ही बैंक का कर्स चुका पाया था। बाकी के पैसे नहीं होनी की स्थिती में जज साहिब ने बैंक का पूरा पैसा चुका कर मामले को रफा दफा कर दिया। जैसे ही इस बात की जानकारी अदालत परिसर में मौजूद लोगों को मिली, कोट परिसर समेट पूरे जहनाबाद में जज साहिब की प्रशंसा होनी शुरू हो गई। हम सरदार करद लड़की के साधी के लिए लिये थे और हमसे करद भुकाया नहीं। हम पर मोटी सो गया, हम करद 5,000 उजागे के मालिक विर्यसूर करने के लिए। तब हमको पास को ऐसा नहीं था, 18,000 मान रहे दिखाव सब जर्साहब आ गए, जर्साहब में हमको मदद दिया कि हम 10,000 देंगे जरी प्राम। पांस हजार आप दिये और तीन हजार और कुंदिये? तीन हजार हम लड़काई का है जहाँ खत्यूप से इसमें। बाकी दस हजार क्या कहांगे जर्साहब को आप प्लार हां तूगर रहा क्टेक्षय कई थोब आओ अम आशिर्वार देंगे आओ का हम आपका जिक्या नाम हो आपका राजिंदर्चावाज़ बाद कहां साहँ हैं आताम आप